हलो सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को और ये बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी हर वीडियो अपडेट आप देखें सबसे पहले हम जी क्या हल चाल आप सभी कि मैं आपका दोस्ते में पठाम दुबारा आगया है वीडियो के साथ आज की वीडियो में हम एक ऐसा काम करने वाले हैं जो आप नहीं सोच पाएंगे हम पानी और तेल को मिलाने वाले हैं वीडियो पूरी लास तक देखें आज वीडियो श्राट करें हम पानी में कुछ भी मिलाते हैं जैसे ये फूर फलव से आपको दिखाता हूं तो ये नॉर्मली मिल जाता है क्योंकि इन दोनों के मॉलीक्यूल आपस में गुत्री बाट्रेक्ट करते हैं और ये डिजॉल हो जाता है पर अगर हम पर अगर हम पानी में टेल डालेंगे तो ये नहीं मिलेंगे आपके सामने हैं क्योंकि तेल की जो मॉलीक्यूल होते हैं वो पानी से अट्रेक्ट नहीं करते हैं और इसकी डेंसिटी भी पानी से हल्की होती है तो कुछ यह हमारा उपर तेल है और यह पानी है पर हम इसे मिलाएंगे जी हाँ और उसके लिए हमें चाहिए होगा विम देखिए अभी आप देख रहे होंगे कि यह तेल उपर है पानी नीचे दोनों में फरक दिखूँगे आपको नॉर्मल लिक बाद हिलाके भी दिखा जेता हूं यह मैंने हिलाया दुबारा तेल उपर आगया पानी नीचे और अपकी बार हम थोड़ा है डालते हैं विम और अब मिला कर देखें तो आप देख रहे हो पानी और तेल हमें मिला दिया और यह हुआ इसलिए क्योंकि विम के मॉलीक्यूल होते हैं वह पानी और तेल से दोनों से अट्रेक्ट होते हैं और वह कुछ ऐसा आपके सामने नीट्रल सा बना जिते हैं जैसे आप बरतन कभी धोते हो आप कोई तेल वाले बरतन होते हैं उसको आप नुद्रल पानी से करते हो नहीं हटते पर आप विम या कोई लगाते हो तो पौरन तेल हट जाता है चिकनाई जो होती है उसका भी सेम यह ही रिजन होता है तो यह देखिए तो अब हम सेम चीज यह कलरड़ पानी और वही अमाल पार जो तेल है इसमें ट्राइब कर लेके तो इसका कलर से कलर लेस है तो देखिए आपको उपर दिख रहा है यह पानी नीचे है हम नौर्मल्ली ऐसे मिताएंगे यह थोड़ा बहुत ट्राइब करेगा फिर वापेशी उपर आ जाएगा जोगी इसकी डैंसीपी पानी इससे खल्की है और अब हम ट्राइब करते हैं अपने इन के साथ अब यह जो पानी तेल और यह विम मिलकर होमोजेनिस सेलूशन बना देते हैं जो आपके सामने है तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दें शेर कर दें और कमेंट में आइज देते रहें और मिलते हैं नेक्स वीडियो में टेक केर